कविता के अनेक रंगों को समर्पित है नई धारा रेडियो की प्रस्तुती प्रति दिन एक कविता कीजिए अपने हर दिन की शुरुआत एक कविता के साथ आज हम सुनेंगे अंजना वर्मा की कविता अमलताश पारुल चंद्रा की आवाज में उठालिया है भार इस भोले अमलताश ने दुनिया को रौशन करने का बिचारा दिन में भी जलाए बैठा है करोणों दिये नजाने किस स्त्री ने टांग दिये अपने सोने के गहने अमलताश की तहनियों पर और उन्हें भूल कर चली गई पीली तितलियों का घर है अमलताश या सोने का शहर है अमलताश दिवाली की रात है अमलताश या जादूई करामात है अमलताश आज की कविता को आप पॉड्कास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं आप जहां भी प्रति दिन एक कविता सुन रहे हैं वहां आपने कॉमेंट शेर करना ना भूलें अगर आप चाहते हैं कि नई धारा रेडियो की यह प्रस्तुती हर सुबह आपके वाट्साप पर आजाए तो हमें इस नंबर पर मेसेज भेजें 742-8775376 कल एक और कविता के साथ फिर मिलेंगे